नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं एक काफ़ी एक इम्पोर्टेंट इशू हम कह सकते हैं कि बहुत कुछ आपको इस वीडियो के अंदर सीखने को मिलेगा। एक तो ये कि भारत में कितनी तरह की राजनीतिक पार्टीज होती हैं। आपने नेशनल पार्टी सुना होगा, स्टेट पार्टी सुना होगा। नेशनल पार्टी में जैसे आपने Congress सुन लिया या BJP सुन लिया, ऐसी स्टेट पार्टी में आपकी अलग-अलग पार्टीज होती होंगी, जैसे बिहार, उत्तर, उत्तर प्रदेश के अंदर जो समाजवादी पार्टी हो गई, तो ये एक वहाँ की नेशनल स्टेट पार्टी होगी। क्या इन दोनों पार्टी के अलावा कोई और भी राजनीतिक दल होता है भारत में? और कितनी राजनीतिक पार्टियां हैं भारत के अंदर? आपने तो गिनी चुनी सुनी होगी, हथ मार के आपने 10-15 सुन रखी होंगी। एक्चुअल में भारत के अंदर कितनी Political Parties हैं, इन तमाम बातों को हम इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। साथ ही साथ आज हमें काफी एक इंपॉर्टेंट एक्ट है, इसको भी जानेंगे कि Representation of People Act ये क्या होता है। 1950 भी है और 1951 भी है, इन दोनों को हम बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी ये मुद्दा आपके सामने क्यों आया, ऐसा क्या हो रहा है? देखिए, हाल ही में क्या हुआ है, जो चुनाव आयोग है उसने कहा है कि 111 जो रजिस्टर्ड Unrecognised Political Parties हैं उनको डिलीट करो। 111, सोचिए कितनी कितनी 111 अनरिकग्नाइज्ड जो रजिस्टर्ड हैं लेकिन अनरिकग्नाइज्ड हैं, उन Political Parties को कहा है इनको डिलीट करो क्योंकि ये अस्तित्व में ही नहीं है, non-existent है ये। 111 Political Parties हैं भारत के अंदर, क्या कितनी है टोटल? देखिए लगभग आज की डेट में बात करूं तो 2800 Political Parties हैं भारत के अंदर। आपने सुनी तो 10-15 ही होंगी, लेकिन लगभग लगभग 2800 Political Parties हैं जो रजिस्टर्ड हैं हमारे देश में। अब इनमें से कितनी अनरिकग्नाइज्ड पार्टी हैं उसके बारे में हम देखेंगे और आज जानेंगे कि देखिए अनरिकग्नाइज्ड पार्टी क्या होती है। अभी आपने देखिए नेशनल पार्टी आपने सुना होगा, नेशनल पार्टी जैसे BJP Congress हो गई। आपने स्टेट पार्टी सुना होगा जैसे समाजवादी पार्टी हो गई, या हरियाणा के अंदर मैं आईएनएलडी की बात कर लूं तो ये नेशनल पार्टी स्टेट पार्टी आ जाती है। तो दो ये पार्टी हो जाती है, एक आती है रजिस्टर्ड है लेकिन अनरिकग्नाइज्ड पार्टी है, तो ये एक तीसरी तीसरी टाइप क्या आती है, रजिस्टर्ड है लेकिन Unrecognised Political Party है, जिसको आर यू पी पी यानी रूप हम कहेंगे इसको शॉर्ट फॉर्म में। इस तरीके की भी पार्टी होती है हमारे देश में। अब यहाँ पर इसके अलावा जो जो चुनाव आयोग है उन्होंने कहा है कि 111 तो हम डिलीट करेंगे ही करेंगे, साथ ही साथ तीन जो पार्टीज हैं उनके खिलाफ गंभीर जो फाइनेंशियल अनियमितता, यानी कि उन्होंने अपनी जो फाइनेंशियल जो है वो रिवेन्यू के अंदर कहें कि कुछ गड़बड़ दिखाई है, जिसके चलते उनके खिलाफ गंभीर आरोप भी लगाए गए हैं और उसकी जांच के लिए जो डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू है, कहा कि भैया एक्शन लो इनके खिलाफ। और हाल ही के दिनों में आप अगर ध्यान दें तो जो पंजीकृत पार्टियां, जो रजिस्टर्ड पार्टियां, उनके खिलाफ ये दूसरी तरीके की कार्रवाई की गई है। इससे पहले लगभग 87 पार्टीज को डिलीट किया गया था, क्योंकि वो 1951 एक्ट जो है हमारे सामने जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 को उल्लंघन, उसका उल्लंघन कर रहे थे। अब 1951 जो ये एक एक्ट है, ये क्या है, इसको भी हम जानने वाले हैं। अब बात करते हैं इसके अलावा देखिए 87 जो गैर मौजूद, यानी कि जो अस्तित्व में नहीं थी, वो रजिस्टर्ड थी और अनरिकॉग्नाइज्ड जो पार्टी थी उनको भी यहाँ से डिलीट किया गया था। अब चुनाव आयोग ने कहा है कि अभी जो 111 दलों को अधिनियम की उन धाराओं का उल्लंघन किया है जिनके लिए उनको एक्चुअल में क्या करना था, क्यों डिलीट की जा रही है। एक तो ये अपना जो एक एड्रेस है, जो कम्युनिकेशन का जो एड्रेस है, वो ये दे नहीं पाए, उसको एक तरीके से अपडेट नहीं कर पाए। अगर उनका चेंज हुआ है तो Election Commission को उसको बताया नहीं है, जिसके चलते जब छंटनी की गई तो इन इन 111 को छांटा गया और इनको अब डिलीट करने की बात आ गई। देखिए national political parties of India ये रही आपके सामने, state political parties of India ये रही आपके सामने, जो आपने सुनी होंगी। अब बात कर लेते हैं कि एनालिसिस ऑफ, ये देखिए ये 2018-19 के आंकड़े हैं जिसमें लगभग 2360 के करीब जो है हमारे सामने Registered Political Parties हैं और इसमें से 97 की अगर मैं बात करूं, 97 परसेंट, 97.5% जो है वो रिकॉग्नाइज्ड अनरिकॉग्नाइज्ड Political Parties हैं। अभी आपको पता चलेगा अनरिकॉग्नाइज्ड कहते किसको हैं। अभी इतना समझ लो कि 97.5% जो है रजिस्टर्ड तो हैं लेकिन अनरिकॉग्नाइज्ड हैं, बाकी 169 जो बच जाती हैं वो एक तरीके से हम कह सकते हैं कि वो रिकॉग्नाइज्ड भी हैं और आ, क्या कहें कि रजिस्टर्ड भी हैं, जिसमें नेशनल पार्टी और स्टेट पार्टी ये सब आ जाती हैं। इसके अलावा ये हटाई क्यों जा रही है, एक एंगल ये भी निकल के आ रहा है कि मनी लॉन्ड्रिंग का केस काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है, क्योंकि पॉलिटिकल जो पार्टीज होती हैं वो जो मनी होती है उसको ब्लैक को वाइट करने में बहुत यूज़ किया जा रहा है, इसलिए लोग पार्टीज बना देते हैं, Political Parties बना देते हैं, क्योंकि काफ़ी सारी ऐसी Political Parties पड़ी भी रहती हैं। अब यहाँ पर जो एक डेटा है, जो देखिए सत्ताईस सौ छियानवे, two thousand seven hundred ninety six जो पार्टीज हैं रिकॉग्नाइज्ड हैं, लेकिन जो मतलब कि रजिस्टर्ड हैं लेकिन अनरिकॉग्नाइज्ड Political Parties हैं, जो 2021 का एक आंकड़ा है। अब ये इंक्रीज हुआ है 2001 से 300%, देखिए कितना ज़्यादा। अब यहाँ पर एक जो एंगल यही बता रहे हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग जो है वो काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, यानी कि ब्लैक मनी को व्हाइट मनी इसके द्वारा किया जा रहा है। अब यहाँ पर इसके अलावा 87 जो मैंने आप लोगों को बताया है कि जो पहले जो 87 ये दूसरा एक्शन है, इससे पहले जो एक्शन किया गया था जिसके अंदर 87 जो Registered unrecognised political parties को डिलीट किया गया था। अब इसके अलावा बात कर लेते हैं कि जो हमारे सामने registered unrecognised political parties हैं वो होती कौन सी हैं, कहेंगे किनको। देखिए, या जो अभी-अभी आपने कोई, आ, कोई पॉलिटिकल पार्टी बनाई हो, क्या हम भी बना सकते हैं कि सर क्या हम अगर अपने कुछ लोगों को इकट्ठा करके क्या हम एक पार्टी बना सकते हैं? बेशक बना सकते हो, आप अपनी पॉलिटिकल पार्टी बना सकते हो, तो आपकी एक नई पॉलिटिकल पार्टी बन जाती है। या एक तो वो एक नई पॉलिटिकल पार्टी, या फिर जो राज्य स्तर पर, राज्य स्तरीय दल बनने के लिए विधानसभा या आम चुनाव में पर्याप्त प्रतिशत जो भी मिनिमम वोट परसेंटेज होती है वो हासिल नहीं कर पाए, या जिन्होंने रजिस्टर्ड होने के बाद कभी भी चुनाव लड़ा ही नहीं, वो होती हैं अनरिकॉग्नाइज्ड Political Parties. फिर से ध्यान से सुनो, एक तो आपने नई नई पार्टी बनाई जिसने अभी कोई भी परसेंटेज वोट का हासिल नहीं किया, या फिर इससे पहले आपने एक पॉलिटिकल पार्टी बना रखी थी, विधानसभा के चुनाव हुए या फिर कहूँ कि लोकसभा के चुनाव हुए, उसमें आपने कुछ भी परसेंटेज हासिल नहीं किया जो आपको एक स्टेट लेवल की पार्टी या नेशनल लेवल की पार्टी का दर्जा हासिल करा उसके, वो आपने हासिल नहीं किया, तो वो आपकी अनरिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टी हो जाएगी। या फिर आपने पार्टी बना के तो छोड़ दी लेकिन कभी इलेक्शन लड़े ही नहीं, तो वो आपकी कहलाएगी अनरिकॉग्नाइज्ड Political Party. और ऐसे दलों को मान्यता प्राप्त दलों की दी गई सभी सुविधाओं का लाभ नहीं होता। अब यहां ध्यान रखना, जो भी Recognised Political Parties होती हैं, जो रजिस्टर्ड और Recognised Political Parties होती हैं, उनके पास कुछ सुविधाएं भी होती हैं। अगर आपकी पार्टी कल को आपने पार्टी बनाती है, बनाई और वो आगे चल के एक पॉलिटिकल, Recognised Political Party बन जाती है, तो आपको क्या-क्या सुविधाएं होंगी उनको भी हम इसके अंदर डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि सुविधाएं भी बहुत अच्छी सुविधाएं मिलती हैं भाई इसके अंदर। खैर, मान्यता प्राप्त जो राजनीतिक दल है हम बात कर लेते हैं। देखिए, जो रिकॉग्नाइज्ड पार्टी के पार्टीज होती हैं उनको क्या-क्या लाभ होते हैं। अब देखिए, एक जो मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल है, चाहे वो राष्ट्रीय दल हो चाहे वो राज्य स्तरीय दल हो, उनको कुछ शर्तों को पूरा करना पड़ता है तब जाके उनको ये मान्यता प्राप्त दर्जा मिलता है। अब राज्य या राष्ट्रीय स्तर पर जो मान्यता प्राप्त जो राजनीतिक दल हैं उनको बनने के लिए पिछले चुनाव में, जैसे कि अभी आपको वो डेटा भी मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे डेटा तो सॉरी <laughs> मैं आपको वो क्राइटेरिया भी दिखाऊंगा जिसके थ्रू कोई पार्टी जो है वो नेशनल लेवल की पार्टी या स्टेट लेवल की पार्टी जो है वो बन पाती है। और जो भी स्टेट लेवल की पार्टी या कहें कि नेशनल लेवल की जो पार्टी बनती है उनको कुछ बेनिफिट होते हैं। बेनिफिट ये होते हैं कि वो जो टेलीविज़न है, जो रेडियो स्टेशन है, वहाँ पर अपने राजनीतिक प्रसारण के लिए एक जो समय का प्रावधान है वहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट वो अपनी एक तरीके से मार्केटिंग कर सकते हैं। मतदाता सूची तक पहुंच कुछ विशेष अधिकार भी उनको दिए जाते हैं। साथ ही साथ जो नेशनल जो पार्टी होती है, जो नेशनल जो पार्टी होती है, इनका जो एक भी सिंबल दिया होता है, जैसे जो BJP है उसका जो सिंबल है कमल है, अब कमल जो है वो उसी जो BJP के पास ही रहेगा, वो किसी और को नहीं दिया जाएगा, पूरे भारत के अंदर वो किसी को भी नहीं दिया जाएगा। सेम Congress के लिए है। और अब अगर कोई स्टेट पार्टी है, अब स्टेट पार्टी में जैसे सपा हो गई, यानी कि समाजवादी पार्टी होगी, समाजवादी पार्टी के पास जो है वो साइकिल का सिंबल है। अब जो साइकिल का सिंबल है वो उसी स्टेट में किसी को नहीं दिया जाएगा, उसी स्टेट में वो किसी को नहीं दिया जाएगा, लेकिन किसी और दूसरे स्टेट में शायद वो किसी को दिया जा सकता है। ये फर्क हो जाता है नेशनल और स्टेट पार्टी के अंदर डिफरेंस में। अब जो रिकॉग्नाइज्ड है, जो रजिस्टर्ड है लेकिन अनरिकॉग्नाइज्ड है, उनको क्या है कि आपने कभी देखा होगा कि भाई लोटा, बाल्टी या फिर आ, क्या कहते हैं कि कोई टेंपू का निशान दे दिया या फिर कुर्सी का निशान दे दिया या जग का या लोटे का, कुछ भी वो निशान दे देते हैं, वो registered unrecognised political parties को दे दिया जाता है। उनका सिंबल आने वाले टाइम में बदल भी दिया जाता है या फिर ऐसी चीजें कर दी जाती हैं। लेकिन जब वो नेशनल या स्टेट लेवल की पार्टी बन जाती है तो उनका सिंबल फिक्स कर दिया जाता है, तो उनके पास वो एक पावर आ जाती है। और आपने एक निर्दलीय भी सुना होगा, निर्दलीय, देखिए निर्दलीय के पास क्या सिंबल आता है? निर्दलीय के पास कोई सिंबल नहीं आता। ये एक तरीके से कहते हैं कि जो Election Commission होते हैं कि इनको बस एक सिंबल पकड़ा देते हैं, कुछ भी फूल पत्ती कोई भी इनको सिंबल दे दिया कि जाओ भाई लड़ लो अपना लोटा बाल्टी जिसको बेचना वो बेच लो, तो निर्दलीय उस हिसाब से वहां पे लड़े जाते हैं। हाँ, जो अनरिकॉग्नाइज्ड जो Political Parties होती है उनको थोड़े बहुत दे दी जाती है कि आप कुछ पचास एक सिंबल है इसमें से छांट लो, छांटना हो तो बस ये एक थोड़ी बहुत सुविधा आ जाती है यहाँ पर। अब इसके अलावा जो राजनीतिक दल हैं उनको मान्यता प्राप्त करने के लिए क्या-क्या करना पड़ता है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं नेशनल लेवल पे। अगर कोई पार्टी जो है वो नेशनल लेवल की पार्टी बनना चाहती है तो वो किन-किन शर्तों को पूरा करें। अगर लोकसभा, उस पार्टी ने लोकसभा या विधानसभा के जो चुनाव हुए, चार अलग-अलग राज्यों में बात कर रहा हूं, ध्यान से सुनना, लोकसभा या राज्यसभा के जो विधानसभा के चुनावों में चार अलग-अलग राज्यों में जो भी वोट डाले गए, वैलिड वोट थे वो, जो भी वैलिड वोट डाले गए उनका सिक्स परसेंट उन्होंने हासिल किया। ठीक है, सम, फिर से ये आपको लिखी लिखाई मिलेंगी, फिर भी आपको ध्यान से रखना है इन चीजों को। लोकसभा या राज्यसभा के अंदर चार अलग-अलग राज्यों की बात हो रही है या उससे भी ज्यादा अलग राज्यों की बात हो सकती है, यानी मिनिमम तो चार है। उस वहां पर क्या किया उन्होंने, जो वैलिड वोट थे उनका सिक्स परसेंट वोट हासिल कर लिया। मतलब मानो कि इन चार राज्यों में सौ परसेंट, सौ वोट गिरे थे, सौ में इनके पास जो है वो छह वोट आ गए। इसके अलावा उन्होंने चार लोकसभा सीट के ऊपर अपनी जीत भी दर्ज करी हो। ये दो हैं, अलावा नहीं कहूंगा कि तथा यहां पर ऐड किया गया है। उन्होंने छह परसेंट तो वोट हासिल किए के साथ ही साथ चार सीट भी उन्होंने लोकसभा की जीती, तब जाके वहां पे नेशनल पार्टी का दर्जा मिलता है। एक तो ये कंडीशन पूरी कर ली, या फिर अगर ये ना कर पाए तो दूसरी कंडीशन ये होती है कि लोकसभा के कुल चुनाव हुए, और लोकसभा के पूरे भारत के अंदर चुनाव के अंदर एक जो पार्टी है उसने दो प्रतिशत सीटें सीट के ऊपर जो है अपना कब्जा कर लिया, यानी ग्यारह सीट उसने जीत ली हो, लेकिन कम से कम तीन अलग अलग राज्यों के अंदर वो ग्यारह सीटें जीती हों, ठीक है, जैसे पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, ऐसे अलग अलग तीन राज्यों के अंदर वहां पर है ग्यारह सीटें जीती हों, तब वहां पर उसको नेशनल पार्टी का दर्जा दे दिया जाता था। खैर अगर ये भी पूरा ना हो तो एक और शर्त यहाँ पर है, यदि कोई दल चार या इससे अधिक राज्यों में जैसे एक स्टेट लेवल की जो पार्टी है वो मन के बैठी है तो उसको नेशनल पार्टी का दर्जा दे दिया जाएगा। तो यहां पर हो जाता है हमारे सामने ये क्राइटेरिया अगर किसी पार्टी को नेशनल पार्टी बनना है। अब बात करते हैं स्टेट पार्टी कैसे बना जाता है। स्टेट की यानी कि जो राज्य स्तर पर अगर राजनीतिक दल को मान्यता प्राप्त करनी हो तो उसके लिए क्या क्या क्राइटेरिया है, ये काफी इंटरेस्टिंग है। ये सेम आपको जो पिछली वाला आपको देखने को मिलेगा थोड़ा बहुत वही सेम है। देखिए यदि किसी भी राज्य के अंदर कोई भी पार्टी अगर बनती है, माने कि ए पार्टी बनी यहाँ पर, वो हरियाणा के अंदर बन के आती है। अब इस ए पार्टी को अपना राज्य स्तर के ऊपर, हरियाणा में राज्य स्तर के ऊपर अपनी मान्यता प्राप्त करनी है, तो ये क्या करेगी, तो इसको क्या करना है, जो विधानसभा के जो आम चुनाव हुए हैं वहां पर जो भी वोट डाले गए हैं इस हरियाणा के अंदर, हरियाणा के अंदर जो भी वोट डाले गए हैं, माने कि कुछ वोट इसके अंदर डाले गए, अब इस वोट का इसने क्या किया, इस पार्टी ने, इस ए पार्टी ने इन टोटल वोट्स का जो भी वैलिड वोट थे, जो भी वैलिड वोट थे उनका छह परसेंट तो इसने हासिल कर लिया इस पॉलिटिकल पार्टी ने। साथ ही साथ इसके अलावा है, मतलब कि मैं नहीं कहूंगा कि आ, या तो छह परसेंट हासिल करो या दो सीट, भाई छह परसेंट तो हासिल करना ही करना है, प्लस में दो सीट विधानसभा की उसको निकालनी है। माने कि हरियाणा में नब्बे सीट है, नब्बे सीट में टोटल वोट डले उसमें से छह परसेंट वोट तो ए सीट लेगी, साथ ही साथ नब्बे सीट में से दो सीट जो है वो ए सीट, ए जो पार्टी है ये भी लेके चलेगी, तो इसको स्टेट लेवल का दर्जा मिल जाएगा यहाँ पर। अब ये शर्त पूरी हो जाती है तो अच्छी बात, अगर ये ना हो तो फिर क्या करें, यदि वह संबंधित राज्य से जो भी, मतलब कि अब हरियाणा की बात कर लेते हैं, अगर लोकसभा के आम चुनावों में राज्य में जो वोट डाले गए हैं उसका टोटल वो है छह परसेंट अगर वोट हासिल कर ले, या फिर वो मतलब या फिर क्या इसके अलावा संबंधित राज्य में लोकसभा में एक सीट वो जीतता है, ध्यान से रखना, अब छह परसेंट उसने वोट जीत लिए, साथ मतलब कि हासिल कर लिए, और एक सीट जो है वो लोकसभा की ये ए पार्टी जो है वो निकाल के चली गई, ये दूसरा क्राइटेरिया है। तो यहां पर क्या है, इसको स्टेट लेवल का दर्जा दे दिया जाएगा। इसके अलावा क्या है, अगर वो चीज़ पूरी ना हो तो इसके अलावा ये है कि जो आपकी जो ए पार्टी है उसने राज्य के विधानसभा के लिए जो चुनाव हुए उसकी कुल सी, आ, कुल सीटों का तीस प्रतिशत या फिर तीन सीटें जो भी अधिक हो वहां पर वो प्राप्त कर ली हो। भाई नब्बे सीट थी उसका छह परसेंट तो वहां पर जो वोट डाले गए वो हासिल किया, या फिर आ, साथ ही साथ उसने कितनी दो सीट जो है यहाँ पर उसने जीती हो, तब उसको स्टेट लेवल का दर्जा दे दिया जाएगा। या फिर इसके अलावा क्या है, इस नब्बे सीट में से तीन प्रतिशत या कहें कि तीन सीट जो है वो अगर वो जीत के भी आ जाती हैं, दोन, दोनों में से कुछ भी अधिक हो सकता है, तो उसको स्टेट लेवल का दर्जा दे दिया जाता है।
या फिर किसी भी राज्य के अंदर मतलब कि जो 25 सीटों के ऊपर एक लोकसभा सीट उसने संबंधित राज्य से आ, में लोकसभा के लिए उसने जीती हो, या फिर जितनी भी लोकसभा के लिए जो सीटें जो है वो हर एक राज्य के अंदर आवंटित की जाती हैं, मतलब कि जैसे अलग अलग राज्यों में लोकसभा की सीटें जो हैं वो बढ़ा मतलब कि वहाँ की जनसंख्या के आधार पर बांटी जाती हैं, तो वहाँ पर जितनी सीटों का आवंटन किया गया है उनका एक अंश जीता हो तो उसको स्टेट लेवल का दर्जा दे दिया जाता है। या फिर अगर यह भी पूरा ना हो तो यहाँ पर यदि यह ये 2011 में जोड़ी गई है, यदि जो ये पार्टी है वो राज्य या राज्य की विधानसभा में लोकसभा की आम चुनाव में राज्य में डाले गए कुल वैध का 8% हासिल करो। इससे पहले क्या था, 6% उसने लोकसभा की सीट आ, मतलब कि वोट डाले गए थे लोकसभा के लिए राज्य के अंदर, उस वो हासिल किया, साथ ही साथ एक सीट उसने लोकसभा की जीती हो तब उसको स्टेट लेवल का दर्जा दे दिया जाता है। ये 2011 की शर्त क्या कह रही हो भाई, 8% सीट ले लो आप, ये सीट को रहने दो, 8% सीट के 8% वोट ले लो, जो भी वैलिड वोट डले थे उसका 8% वोट ले लो और एक सीट रहने दो, आप बस 8% वोट ही जीत लो तो आपको मान जाएंगे कि आप एक स्टेट लेवल पार्टी हो। अब यहां पर हम बात कर लेते हैं कि the representation of people act ये क्या होता है, इसके बारे में इंट्रोडक्शन जानते हैं। देखिए, अगर हमारे देश के अंदर स्वतंत्र और फेयर यानी डेमोक्रेटिक निष्पक्ष यानी कि फेयर अगर चुनाव का आयोजन कराना है तो यहाँ पर हमारे सामने आता है रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट। स्वतंत्र और निष्पक्ष निष्पक्ष तरीके से चुनाव को करना, सुनिश्चित करना, उससे रिलेटेड जो भी आ, स्कीम बना, स्कीम क्या मतलब कि जो भी क्राइटेरिया फिक्स करना, तो वहां पर संविधान निर्माताओं ने संविधान के ध्यान रखना भाग 15 में आर्टिकल 324 से लेकर 329 इसको शामिल किया गया। और ये जब शामिल किया गया, इन आर्टिकल ने पावर दे दी संसद को कि वो चुनावी प्रक्रिया से रिलेटेड जो भी रेगुलेशन बनाना चाहे वो बना सकती है। और इस संदर्भ में संसद ने जन प्रतिनिधित्व अधिनियम आरपीए 1950 और जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 ये दो लागू किए थे। अब यहाँ पर बात करते हैं एक एक करके इन दोनों अधिनियम की। सबसे पहले बात करेंगे 1950। 1950 में क्या बोला गया है, इसके मुख्य प्रावधान क्या है। देखिए, निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन के लिए प्रक्रिया निर्धारित करना, यानी कि ये क्या काम करता है इस एक्ट के अंदर कि डीलिमिटेशन किया जाएगा कि भाई यहाँ पर देखा जाएगा कि एक कॉन्स्टिट्यूंसी है, इसके अंदर जनसंख्या कितनी है, अगर इस यहाँ पर जनसंख्या बड़ी है तो यहाँ पर दो सीटें कर दी जाएंगी, एक सीट यहाँ पर आ जाएगी और एक सीट यहाँ पर आ जाएगी जनसंख्या के आधार पर। लेकिन इतना ही बड़ी कॉन्स्टिट्यूंसी है लेकिन वहां पर जनसंख्या बहुत कम है तो यहाँ पर एक ही सीट रहेगी। तो इसको कहते हैं डीलिमिटेशन, परिसीमन इसको कहा जाता है। जैसे अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर में हुआ है, वहां पर सीटें बढ़ाई गई हैं, घटाई गई हैं, ये सारे डीलिमिटेशन के तहत होता है। फिर यहाँ पर लोकसभा और राज्यसभा की जो विधानसभाओं में क्या करना है, या फिर विधान परिषद में सीटों को आवंटन करना कि भाई कितनी सीटें कहां पर दी जाएंगी, मतदाताओं की सूची को तैयार करना, उसको अपडेट करना, जो मतदाताओं की योग्यता जो है उसको निर्धारण करना, ये हो गया 1950 के तहत। जो जनप्रतिनिधित्व अधिनियम जो है आरपीए जो है 1950 के तहत ये सारे काम होते हैं। फिर हमारे सामने आता है जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951। इसमें क्या होता है, देखिए आपने सुना होगा चुनाव, एक तो इलेक्शन होता है, एक होता है उपचुनाव जिसको बाई इलेक्शन हम बोलते हैं। तो यहाँ पर बाई इलेक्शन को सही ढंग से चलाना या इलेक्शन को संचालन उसका नियंत्रण करना, ये इस एक्ट के तहत किया जाता है। यह चुनाव कराने के लिए प्रशासनिक मशीनरी प्रदान करता है, या राजनीतिक दलों के रजिस्ट्रेशन से संबंधित है, या सदनों की सदस्यता के लिए अर्हताओं और योग अयोग्यताओं को निर्देशित करता है, मतलब कि किसकी क्वालिफिकेशन और डिस्क्वालिफिकेशन किसी मेंबर की आ, किसी भी हाउस से रिलेटेड हो तो ये निर्धारित करेगा। इसमें भ्रष्ट आचरण या अन्य अपराधों पर अंकुश लगाने के प्रावधान किए गए हैं कि भाई आपने अगर कोई गलत तरीका से अपना कर अगर आपने इलेक्शन जीते हैं तो आपको रद्द कर दिया जाएगा, उन इलेक्शन को रद्द कर दिया जाएगा, आपकी सीट ही आपसे छीन ली जाएगी। और इसमें चुनावों से उत्पन्न संदेहों और विवादों से निपटने की प्रक्रिया भी निर्धारित की गई है। तो ये आ जाता है हमारे सामने 1951 एक्ट आ जाता है, representation of people act of 1951। उम्मीद करता हूं कि ये कंप्लीट टॉपिक आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि भारत में कितनी तरीके की पार्टी होती हैं, उनको नेशनल या राष्ट्रीय स्तर की आ, मतलब कि नेशनल या फिर स्टेट स्टेट लेवल की अगर पार्टी बनना है तो उनको किन किन क्राइटेरिया को पूरा करना पड़ेगा। पीपल रिप्रेजेंटेशन ऑफ एक्ट 1950, 1951 भी मैंने आप लोगों को करा दिया। उम्मीद करता हूँ ये अच्छे से आपको समझ में आया होगा। समझ में आया है तो लाइक करें वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और कुछ ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो भैया शेयर कर सकते हैं वीडियो को भी एज वेल एज चैनल को भी। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.